So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं रिलायंस पावर एलटीडी के बारे में। और गाइस देखा जाए तो स्टॉक में एक बड़ा स्पाइक हमें देखने को मिल सकता है और जल्द ही ए, एक एक टाइम पे अगर देखा जाए 800 पे ट्रेड करने वाला स्टॉक बिल्कुल सस्ते में मिल रहा है। और अगर आप एज ए लॉन्ग टर्म के हिसाब से न्यू इन्वेस्ट न्यू न्यू हो न्यू इन्वेस्टर हो तो बिल्कुल आप ऐसे स्टॉक में इन्वेस्ट कर सकते हो। आपका अगर छोटा पोर्टफोलियो भी रहे तो भी कोई दिक्कत नहीं है गाइस। छोटे पोर्टफोलियो के लिए ही ऐसे स्टॉक बने होते हैं। और अगर देखा जाए तो स्टॉक क्वालिटी वाला था, अगर देखा जाए इसका पास्ट तो पास्ट काफ़ी ब्राइट था गाइस, बट कुछ इश्यूज़ के कारण, लोन्स के कारण कई जो बिजनेसेस होते हैं फेल हो जाते हैं कई बार कंपनी के, और शेयर्स काफ़ी नीचे तक गिर जाते हैं। बट अगर देखा जाए तो शेयर्स को, कंपनीज़ को रिकवर होने में काफ़ी टाइम लग जाता है। बट अगर देखा जाए तो एक अच्छी न्यूज़ भी कि उस स्टॉक की, उस कंपनी के पर्टिकुलर स्टॉक को अब बड़ा स्पाइक दे देता है और बड़े, बड़े प्राइस में बदल के रख देता है। तो अभी भले ही और रिलायंस पावर का प्राइस कम चल रहा हो, बट आने वाले टाइम में ये बढ़ सकता है। सो गाइस, Reliance power LTD के बारे में हम बात करने वाले हैं और आर पावर के बारे में, आर पावर के नाम से इसे हम जानते हैं। और गाइस वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के लेटेस्ट न्यूज़ के लिए। तो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस यहाँ पे बात कर रहे हैं रिलायंस पावर एलटीडी के बारे में। करंट प्राइस आप जहाँ देख सकते हो तेरह पॉइंट नब्बे का यहाँ पर करंट प्राइस चल रहा है। ज़ीरो पॉइंट हंड्रेड पैसे तक स्टॉक यहाँ पर आप देख सकते हो बढ़ा था और ज़ीरो पॉइंट सेवेंटी टू परसेंट के हिसाब से इसमें तेज़ी हमें देखने को मिल रही थी। अब गाइस सीधा आते हैं चार्ट पे। चार्ट एनालिसिस हमारा इंपॉर्टेंट है, इस वीडियो का मेन जो मोटिव है वो चार्ट ही है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो रिलायंस पावर के बारे में बात कर रहे हैं और स्टॉक यहाँ से गिरना स्टार्ट हुआ था। यहाँ से जो स्पाइक आया था स्टॉक में काफ़ी डेंजर था। यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से स्टॉक नीचे की ओर गिरा है और बढ़ा भी उसी स्पीड से है। आप देख सकते हो यहाँ से जैसे स्टॉक गिरा नीचे आया, यहाँ पर से नीचे आया और नीचे जैसे ब्रेकआउट मिला रिट्रेस करके सीधा नीचे की ओर आ गया था, बॉटम तक स्टॉक आ गया था। बट यहाँ से एक पर्टिकुलर सपोर्ट लेके स्टॉक फिर से ऊपर की ओर बढ़ा, यहाँ पर ब्रेकआउट दिया, जहाँ से रिट्रेस करके नीचे आया था वहीं पर ब्रेकआउट दिया और ब्रेकआउट देने के बाद ऊपर गया, रिट्रेस किया और सीधा ऊपर। बट अगर गाइस देखा जाए तो यहाँ पर ए साइडवेज जाने की कोशिश कर रहा है, बट साइडवेज से जैसे ही जैसे ही जाएगा यहाँ पर सपोर्ट लेगा, कुछ इस तरीके से पैटर्न बना सकता है। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर बना सकता है, जो जितना बॉटम में हो सके, जितना आप, अ, कम प्राइस में आपको मिले उतने शेयर्स आप इसमें बाय कर सकते हो एज अ अब बिगिनर बिगिनर आप हो तो बिल्कुल अगर आप लॉस में चल रहे हो, मैंने तो बिल्कुल चार चार रुपये पे ट्रेड करने वाला स्टॉक था, चार रुपये पे ट्रेड कर रहा था, मैंने तभी आपको बाय करने के लिए कहा था, क्योंकि हमने पहले ही इस चार्ट के बारे में डिस्कस कर लिया था। और गाइस ये बिल्कुल वन वीक चार्ट फ्रेम पर हम एनालिसिस कर रहे हैं इस लॉन्ग टर्म के हिसाब से, और मल्टीपल चार्ट फ्रेम पर भी हमने इसके एनालिसिस किए हैं और उसके बेसिस पर भी हमने जाना है कि स्टॉक में एक बड़ा स्पाइक आ सकता है। और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो अगर स्टॉक बढ़ रहा है तो यहाँ पर से यहाँ इस ये जो लाइन आपको दिख रही है यहाँ तक तो ये आ गया है, इस लेवल तक ये आया था, इस लेवल पे एक सपोर्ट लेगा और बिल्कुल यही से रिवर्स करने की कोशिश करेगा। तो गाइस इस तरीके का यहाँ पर पैटर्न बन रहा है। तो गाइस चार्ट के बारे में हम डिस्कस कर लिया, अब आगे बढ़ते हैं स्टॉक में। और यहाँ पर गाइस ओपन का हुआ था, स्टॉक ओपन का हुआ था, हाई का लगा था, लो का लगा था। स्टॉक ओपन हुआ था गाइस तेरह रुपये पचानवे पैसे के प्राइस पे, हाई लगा था स्टॉक ने चौदह रुपये दस पैसे का, लो लगा था तेरह रुपये चालीस पैसे का। मार्केट कैप अगर देखें, मार्केट कैप भी काफ़ी तगड़ा है। मार्केट कैप के हिसाब से तो क्लियरली यहाँ पर पता चल जाता है कि एक मार्केट मार्केट कैप के हिसाब से तो कि एक मिड कैप स्टॉक है। और यहाँ पे मार्केट कैप आप देख सकते हो four point seventy five thousand crore के आसपास का इसका मार्केट कैप है। डिविडेंड की अगर बात करो सिक्सटीन पॉइंट फिफ्टी का, फिफ्टीन का इसका डिविडेंड भी स्टॉक देता है। और गाइस यहाँ पर अगर देखा जाए और क्या कुछ फिफ्टी टू का हाई और क्या कुछ लो है, तो हाई की अगर बात कर ले अठारह रुपये पच्चीस पैसे का हाई है और बावन वीक के लो की अगर बात करें दो रुपये नब्बे पैसे का लो भी आपको देखने को मिल जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं रेजिस्टेंस लेवल सपोर्ट लेवल को डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो इसका रेजिस्टेंस लेवल है वो है चौदह रुपये तेईस पैसे का, सेकंड रेजिस्टेंस लेवल है चौदह रुपये बावन पैसे का और जो थर्ड रेजिस्टेंस लेवल है चौदह रुपये तिरानवे पैसे के आसपास का दिख जाएगा। अब बात करते हैं सपोर्ट लेवल्स की, तेरह रुपये तिरपन पैसे का first support level, second support level तेरह रुपये बारह पैसे का और थर्ड सपोर्ट लेवल है बारह रुपये तिरासी पैसे का। तो यहाँ पर सपोर्ट लेवल और रेजिस्टेंस लेवल इंपॉर्टेंट होते हैं, उन्हें हमने डिस्कस कर लिया है। अब बारी है प्राइस परफॉर्मेंस की। प्राइस परफॉर्मेंस अगर देखा जाए तो अभी भले ही माइनस में चल रहा हो, पिछले वन मंथ या वन वीक की बात की जाए तो माइनस में ही था। वन वीक की बात कर लेते हैं हम यहाँ पर minus two point four five percent यहाँ पर माइनस में है। वन वीक का वन मंथ का अगर देखा जाए minus eighteen point forty two percent minus में है और देखा जाए थ्री मंथ्स का तो पॉजिटिव था, sixteen point seventy four percent यहाँ पर पॉजिटिव है। ईयर ऑन हाफ का अगर देखा जाए three hundred and ten point nine twenty nine percent ये प्लस में था। वो ईयर का देखा जाए वन ईयर का three hundred and fifty seven point thirty eight percent ये प्लस में है। बट वही अगर देखा जाए थ्री इयर्स में तो माइनस में दिख जाएगा, minus fifty four point forty one percent ये माइनस में दिख रहा है। सो आगे बढ़ते और देखते हैं ट्रेड वैल्यू और कॉम्बिनेट डिलीवरी क्या कुछ देखा जाएगा इस तो ट्रेड वैल्यू हम देख लेते हैं। ट्रेड वैल्यू है यहाँ पर थ्री करोड़ के समथिंग है और कॉम्बिनेट डिलीवरी है थ्री करोड़ ही, हंड्रेड परसेंट तक यहाँ पर ट्रेड हुआ है। और बिल्कुल यहाँ पर अगर देखा जाए यस्टरडे का तो टू करोड़ के समथिंग की ट्रेड वैल्यू और टू करोड़ के समथिंग की है कॉम्बिनेट डिलीवरी। बिल्कुल यहाँ पर शेयर्स उठाया जा रहा है गाइस, धीरे से शेयर्स उठाया जा रहा है। और वन वीक का एवरेज अगर देखा जाए तो ये वन करोड़ के समथिंग का यहाँ पर ट्रेड वैल्यू और सेवेंटी नाइन लाख के समथिंग की है कॉम्बिनेट डिलीवरी। और गाइस वही अगर बात की जाए वन मंथ का एवरेज तो वन मंथ का अगर देख सकते हो टू करोड़ के समथिंग की कॉम्बिनेट डिलीवरी यहाँ पर ट्रेड वैल्यू और वन करोड़ के समथिंग की है कॉम्बिनेट डिलीवरी।
तो गाइस यहाँ पर एक बात क्लियर है कि स्टॉक तो काफ़ी तगड़े यहाँ पर उठाए जा रहे हैं स्टॉक में। और गाइस अब बात करते हैं कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों के बारे में। तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के जो आंकड़े हैं वो भी काफ़ी अच्छे हैं, पॉजिटिव हैं। हालांकि देखा जाए तो यहाँ पर सेलर्स भी काफ़ी बढ़ गए हैं, बट अगर देखा जाए तो पेनी स्टॉक में खोने के लिए कुछ होता नहीं है गाइस। बट आप छोटे अमाउंट से भी इन्वेस्ट करना चाहते हो तो कर सकते हो। यहाँ पर अगर देखा जाए कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के हिसाब से तो यहाँ पर 79% लोगों का बिल्कुल यहाँ पर बाय कॉल है, बाय के लिए कहा जा रहा है। और जो 21% लोग हैं उनकी ओर से यहाँ पर सेल कॉल दिया जा रहा है। सेल के लिए भी कहा जा रहा है 21% लोगों की ओर से, और जो 79% लोग हैं उनकी ओर से बिल्कुल यहाँ पर बाय कॉल दिया जा रहा है। तो वैसे आप डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आपको क्या क्या करना है। बट यहाँ पर जो लेवल्स हमें देखने को मिल रहे हैं, लेवल्स के हिसाब से तो क्लियरली पता चल जाता है कि इस लॉन्ग टर्म के हिसाब से स्टॉक को हम बिल्कुल अभी के टाइम पे बाय कर सकते हैं। सो गाइस अब देखते हैं रेवेन्यूज़। तो रेवेन्यूज़ अगर देखा जाए तो 2017 का रेवेन्यू अगर देखें दस हज़ार तीन सौ पचानवे करोड़ है, 2018 का रेवेन्यू अगर देखें नौ हज़ार पाँच सौ बयानवे करोड़ है, और 2019 का अगर देखें आठ हज़ार दो सौ एक करोड़ और 2020 का सात हज़ार पाँच सौ बासठ करोड़। बट यहाँ पर ईयर ऑन ईयर अगर देखें तो रेवेन्यू में गिरावट थी, ईयर ऑन ईयर अगर देखें रेवेन्यू में गिरावट थी, बट अब ये थोड़ा सा बढ़ा है। अगर देखा जाए तो पिछले 2020 का रेवेन्यू सात हज़ार पाँच सौ बासठ करोड़ था, वही अब बढ़ के हो गया है सात हज़ार नौ सौ चौंतीस करोड़। तो रेवेन्यू में भी इंक्रीमेंट हो रहा है। अब वही देख सकते हो रिजल्ट्स यहाँ पर क्लियर पता चल जाते हैं नेट प्रॉफिट में। 2017 से लेके 2018 का जो नेट प्रॉफिट रहा है गाइस उसे हम डिस्कस कर लेते हैं। तो 2017 का जो नेट प्रॉफिट था 1104 करोड़ के समथिंग था, और 2018 का जो नेट प्रॉफिट था 835 करोड़ के समथिंग था। बट वही अगर देखा जाए 2019 और 2020 का जो नेट प्रॉफिट है 2019 में यहाँ पर माइनस नौ सौ तेरह करोड़ था, 2020 में माइनस चार हज़ार दो सौ पचपन करोड़ था, माइनस में था, बट 2021 में पॉजिटिव आया है। यही से आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि स्टॉक में दम है और रिकवर करने की कोशिश कर रहा है। 427 करोड़ यहाँ पर नेट प्रॉफिट इसने जनरेट कर दिया। अब बात करते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न भी काफ़ी स्टेबल यहाँ पर नजर आ रहा है और twenty four point ninety eight percent की जो होल्डिंग है वो है प्रमोटर्स की। एफ I और डी I की होल्डिंग अगर देखी जाए थ्री पॉइंट थ्री परसेंट की होल्डिंग है यहाँ पर एफ I की, और जो डी I की होल्डिंग है वो आप देख सकते हो गाइस यहाँ पर जो होल्डिंग है डी I की three point fifty one percent, F I की थ्री पॉइंट थ्री परसेंट और पब्लिक होल्डिंग की बात की जाए six sixty eight point twenty one percent के आसपास है। तो गाइस स्टॉक में दम है और बिल्कुल आने वाले टाइम में बढ़ेगा। सो गाइस वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.